नमस्कार दोस्तों, मैं ओम प्रकाश खरोल आप सभी दोस्तों का Shakmbhari tractor service channel पर एक बार फिर से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज अपन बात करेंगे farmtrac tractor के लिफ्ट के Hydraulic Filter के बारे में। दोस्तों ये लिफ्ट फिल्टर है जो कॉमन यूज़ होने वाला फ़िल्टर है, क्योंकि अगर ट्रैक्टर की जो लेफ्ट में प्रॉब्लम है तो फर्स्ट ट्रैक्टर के लेफ्ट फिल्टर को ही चेक करना चाहिए, कहीं वो चौक तो नहीं है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फ़िल्टर है जो Hydraulic Filter के नाम से आता है, जिसे हम Hydraulic Filter बोलते हैं। तो आज अपन Farmtrac powertrac tractor के अंदर यूज़ होने वाले Hydraulic Filter के बारे में बात करेंगे कि Farmtrac और पावरट्रैक के कितने मॉडल में कौन कौन सा Hydraulic Filter यूज़ होता है। तो हमारे पास यहाँ लगभग 3 तरह के Hydraulic Filter जो यूज़ होने वाले है वो है, और जिसमें से जो रनिंग Hydraulic Filter है वो सबसे छोटा वाला, और एक मीडियम साइज़ का आएगा, और एक सबसे बड़ा वाला बिग साइज़ का आएगा। ये सबसे पहले अपन पार्ट नंबर है फिल्टर D10068630.9, जिसका MRP है 190 रुपये और ये ईटॉप कंपनी का आएगा जेन्युइन। तो ये सबसे कॉमनली और रनिंग फ़िल्टर है जो लगभग सारे ट्रैक्टर में यूज़ होता है दोस्तों, जो रेगुलर मॉडल है पुराने और नए। तो इसमें अपन बात करेंगे तो ये इस Hydraulic Filter को अपन अनबॉक्सिंग करेंगे और फिल्टर की क्वालिटी देखेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने अनबॉक्सिंग किया है इसको और अभी इसके पूरा निकालेंगे। ये देखिए अंदर भी पार्ट नंबर आप देख सकते हैं और इसको बाहर निकालेंगे अभी। जेन्युइन है ईटॉप कंपनी का। तो दोस्तों ये फिल्टर Farmtrac के 45, 60, 70, 65 EPI, Farmtrac 6050, Farmtrac 535, Farmtrac 45, 40, 35, 30, champion, Farmtrac hero, लगभग सारे जो कॉमन मॉडल है उसमें ये यूज़ होता है दोस्तों। तो बहुत ही रनिंग फ़िल्टर है Hydraulic Filter. इसे मान लो आप, ये लगभग सारे ही ट्रैक्टर में यूज़ होता है। तो ये फ़िल्टर जो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है दोस्तों। और किसी किसी ट्रैक्टर में ये अलग से भी यूज़ होता है, जो सेम मॉडल के ट्रैक्टर में अलग अलग टाइप का फ़िल्टर यूज़ होता है, तो कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो इसलिए बता रहे हैं दोस्तों। ये रेगुलर मॉडल है जो यूज़ होता है, ये अभी सेम ट्रैक्टर का सेम मॉडल का ये हमारे पास माइको बॉश में भी उपलब्ध है, जिसके पार्ट नंबर भी देख सकते हैं 9451037447 नाम से आएगा ये पार्ट नंबर, जो माइको बॉश में इस नाम से आएगा दोस्तों। और इसका भी देख सकते हैं, ये देखिए इसकी भी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। और इस ये टॉप से तुलना करें तो ये थोड़ा कॉस्टली है, लेकिन इसकी क्वालिटी थोड़ी, मटेरियल इसमें अच्छा यूज़ है, हैवी है, इसलिए इसकी रेट भी बढ़ जाती है दोस्तों। जहाँ ये टॉप में 190 रुपये का है, वहीं ये बॉश में 250 रुपये का है। और इस पर सारे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। तो दोस्तों ये क्वालिटी का फ़र्क आ जाता है MRP में, इसलिए थोड़ा ये कॉस्टली होता है बॉश का। और एक ये टॉप का ही जो सेकंड नंबर पर आता है Hydraulic Filter, जो मीडियम साइज़ का है, ये भी बहुत से ट्रैक्टर में यूज़ होता है दोस्तों। और टॉप नाम से आएगा ये, और इसको भी अपन अनबॉक्सिंग करके देखेंगे दोस्तों। ये मार्केट में 437 रुपये की MRP में मिल जाएगा। और इसके पार्ट नंबर है D10026160.9। और ये farmtrac powertrac दोनों ही मॉडल में यूज़ होता है दोस्तों। ये देखिए part number D10026160.9 part number है और MRP इसकी 437 रुपये है। ये देख सकते हैं आप, इससे बड़ा आएगा, जो रेगुलर मॉडल में यूज़ होता है Hydraulic Filter उससे थोड़ा बड़ा आएगा ये साइज़, देख सकते हैं आप बिल्कुल। इसको भी अपन पॉलीथीन हटाकर पूरा क्लियरली चेक करेंगे दोस्तों। ये लंबा आता है थोड़ा, जो रेगुलर Hydraulic Filter है उनसे लंबा आता है। और ये farmtrac के 6045, farmtrac 6055 के साथ ही farmtrac के ये पावरटेक के 434, 439 और यूरो 50 मॉडल में यूज़ होता है दोस्तों। तो बहुत ही रनिंग Hydraulic Filter है ये भी। जो फर्स्ट वाला बताया उससे थोड़ा कम यूज़ होता है, लेकिन ये भी यूज़ होता है दोस्तों। और इसका भी एक ब्रांड हमारे पास माइको बॉश में भी उपलब्ध है, वो भी बता देते हैं। इस पर सारे देखिए प्रिकॉशन लिखे हुए हैं। और ये 368 रुपये में पड़ेगा दोस्तों बॉश के अंदर। इसका MRP जो टॉप कंपनी है उससे कम है दोस्तों। इसमें ये मिडिल वाला जो Hydraulic Filter है उसका MRP जो है टॉप से कम है माइको में, बॉश में। और ये देख सकते हैं इसके पार्ट नंबर बॉश के अच्छी तरह से।
ये देखिए F002H24 9959 से आएगा ये बॉश में। और इसका एक ब्रांड हमारे पास फिट गार्ड का भी देख सकते हैं, 374 इसका MRP है। इसका भी MRP कम है, पार्ट नंबर 5021864 आएगा। तो ये भी सेम Hydraulic filter है जो मीडियम साइज़ का है। इसका भी MRP top से और बॉश दोनों से ही, बॉश के तो लगभग समान ही है लेकिन ये टॉप से कम है। और इसकी क्वालिटी जो है बहुत ही अच्छी है, सबसे बेस्ट है दोस्तों। इसमें मटेरियल बहुत ही अच्छा यूज़ है, OEM company है। इसके पार्ट नंबर भी देख सकते हैं, वापस अंदर की तरफ सब पूरा लिखा हुआ अंदर भी। और जो इस अगर तुलनात्मक देखें तो अपन इसका वज़न और मटेरियल ईटॉप और बॉश दोनों से ही बेहतर है और अच्छा है। इसमें वज़न भी ज़्यादा है और इसकी क्वालिटी भी बेस्ट है। और देख सकते हैं आप एक दोनों ही नाप में भी एक नंबर बरोबर है। तो ये इसका वज़न ज़्यादा है दोस्तों बॉश से और ईटॉप से, ये सबसे हैवी है। और मटेरियल भी इसमें अच्छा यूज़ किया है फिट गार्ड ने, तो इन दोनों से ये बेस्ट है। ये हल्का है थोड़ा, ये इससे थोड़ा हैवी और ये ज़्यादा हैवी है। तो इसमें बहुत ही अच्छी क्वालिटी है दोस्तों फिट गार्ड वाले में। अगर तुलनात्मक देखें तो बॉश और ईटॉप से ये बेहतर है। MRP भी इसकी अच्छी है और क्वालिटी भी है इसमें। बॉश का भी अच्छा है दोस्तों और ईटॉप तो नाम से ही चलता है वैसे भी। और
ये एक फ़िल्टर और है, सबसे लंबा आता है ये। इसका पार्ट नंबर है D10405610.9 और MRP है 1315 जो 2018 की है। पैकिंग इसकी अभी शायद ये डाउन हुआ है, इसका MRP 968 रुपये कुछ है।
ये भी बहुत से जो नए मॉडल के चैम्पियन क्लासिक टाइप मॉडल है उनमें ये बहुत यूज़ होता है दोस्तों। लंबा टाइप है और बहुत ही अच्छा है, लंबा है तो इसकी सर्विस बहुत ही अच्छी है, बहुत ज़्यादा टाइम तक चलता है दोस्तों। तो दोस्तों ये farmtrac के 60 45 60 55 60 75, farmtrac 60 50, farmtrac 70, farmtrac 65 EPI, farmtrac 60 EPI, farmtrac 555, farmtrac 535, farmtrac 40, farmtrac 35 और farmtrac 30 और farmtrac hero, farmtrac champion के जो सारे नए मॉडल है उसमें यही फिल्टर यूज़ हो रहा है दोस्तों।
और ये फिट गार्ड जो फिल्टर नाम से आता है, जिसका MRP 740 है, पार्ट नंबर HF35471 है। फिट टर्म नाम से आता है जो फिट गार्ड का है, वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। इसका MRP जो ई टॉप से कम है तो, और क्वालिटी भी इसकी ई टॉप से ज़्यादा अच्छी है। इसका वज़न और मटेरियल हैवी है ई टॉप से, देख सकते हैं आप, सेम साइज़ है, तो इसे यूज़ कर सकते हैं आप, बहुत ही अच्छी क्वालिटी है।
फिट गार्ड में ये अभी फिट टर्म नाम से आ रहा है और ये पहले फिट गार्ड नाम से ही आता था। इस पर देख सकते हैं लिखा हुआ भी है फिट गार्ड और फिल्टर एक ही है, इसे कन्फ्यूज़न ना हो। और 740 MRP में पड़ेगा, बल्कि जो ये टॉप में है वो अभी 968 रुपये है और पहले 1315 रुपये था। फिर भी जो फिट गार्ड है उससे ज़्यादा कॉस्टली है और क्वालिटी है वो फिट गार्ड की बहुत ही अच्छी है, तो यही यूज़ करना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इसमें क्वालिटी भी है, रेट भी कम है। तो आज हमने farmtrac के अंदर यूज़ होने वाले Hydraulic Filter के बारे में डिस्कस किया था, कौन सा ट्रैक्टर के अंदर बेस्ट रहेगा Hydraulic Filter, सारा इस वीडियो में बताया है। ये सारे अनबॉक्सिंग किए हुए फिल्टर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों हमारी ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो में अपन किसी नए टॉपिक के साथ फिर आपसे रूबरू होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल Shakmbhari Tractor Service को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपका एक लाइक हमें हौसला देता है, नए नए वीडियो बनाने की प्रेरणा देता है। धन्यवाद।